कोविड-19 की व्यवस्थाओं को जांचने के लिए अचानक से सीएम योगी आदित्यनाथ का दौरा आगरा के लिए प्रस्तावित हुआ। सीएम के आने की खबर से नगर निगम कर्मचारियों और प्रशासनिक अधिकारियों के हाथ पांव फूल गए। आनन फानन में युद्ध स्तर पर तैयारियां की गई। वहीं नगर निगम को रातों रात चमका दिया गया। सड़कों के गड्ढे भर दिए गए। वहीं नगर निगम में बने स्मार्ट सिटी कार्यालय को रातों में ही स्मार्ट बना दिया गया। लगातार आगरा शहर से कोरोना वायरस के बीच जरूरी मूलभूत सुविधाओं की कमी की शिकायतें आ रही थी, जिसके चलते अचानक योगी आदित्यनाथ का आगरा के लिए दौरा प्रस्तावित हुआ। सीएम के आने की सूचना मिलते ही अधिकारियों के हाथ पांव फूल गए। आनन फानन में नगर निगम कार्यालय को चमकाया गया। रातों रात सड़कों के गड्ढे भर दिए गए। वहीं रात में ही मजदूर लगाकर पूरे कार्यालय को पेंट करवाया गया। इसके साथ ही स्मार्ट सिटी कार्यालय को अंदर से भी स्मार्ट बनाया गया। नए पेड़ लगा दिए गए ताकि सूबे के मुख्यमंत्री को खुश किया जा सके।
नगर निगम कर्मचारियों के कार में तेजी को देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं कि कोई बड़ा अधिकारी आने वाला है। बड़ा अधिकारी सूबे का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आने वाले हैं। यहाँ पर स्मार्ट सिटी नगर निगम में जो कार्यालय कोविड का जो कंट्रोल रूम बनाया गया है, उसका औचक निरीक्षण करेंगे, व्यवस्थाओं को परखेंगे। तो पूरी रात पूरी रात अधिकारियों की गाड़ियाँ यहाँ पर दौड़ती रही हैं। नगर निगम कर्मचारियों के हाथ पैर फूले हुए हैं क्योंकि सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आ रहे हैं। तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है, सड़क बना दी गई है और स्मार्ट सिटी आगरा के इस कार्यालय को वाकई में स्मार्ट कर दिया गया है। इससे पहले आप, आप तस्वीरों में देखते थे तो ये कार्यालय की और यहाँ नगर निगम की तस्वीर आपको कुछ बदली दिखाई देती थी, लेकिन खुद सूबे के मुख्यमंत्री आ रहे हैं तो तैयारियाँ युद्ध स्तर पर, कर्मचारी लगे हुए हैं, तमाम अधिकारी लगे हुए हैं, साफ सफाई को अंतिम रूप देने के लिए युद्ध स्तर पर तैयारियाँ चल रही हैं। लगातार जिले में कोविड महामारी फैली हुई थी और इसी का जायजा लेने के लिए स्वास्थ्य व्यवस्थाओं का जायजा लेने के लिए सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज आ रहे हैं। वो साढ़े चार बजे के करीब खेरिया मोड़ पर पहुंचेंगे और वहां से चार पैंतालीस के आसपास कोविड कंट्रोल रूम जो बनाया गया है नगर निगम में, वहाँ उसका औचक निरीक्षण करेंगे और देखेंगे कि किस तरह की व्यवस्था चल रही है। हालांकि कंट्रोल रूम बनाया गया था लोगों की सहायता के लिए कि जिनसे वो फ़ोन नंबर जो दिए गए हैं उन पर कॉल करके जो शहर के जो हॉस्पिटल हैं उनमें बेड की व्यवस्था, ऑक्सीजन की व्यवस्था, रेमडेसिविर इंजेक्शन की व्यवस्था को लेकर फ़ोन कर सकते थे, जहाँ से उनको उनकी समस्या का समाधान होता था। लेकिन लगातार आरोप लगते रहे हैं कि जो कंट्रोल रूम था वो केवल और केवल सौ पीस का काम कर रहे हैं, जो नंबर दिए गए थे। लोगों की वहाँ से कोई सहायता नहीं होती थी। लगातार लोग एक दिन में 700 से ज़्यादा कॉल्स आती थी जिनका निस्तारण नहीं होता था। लोगों को बताया जाता था कि उस हॉस्पिटल में बेड हैं, लेकिन जब हकीकत में लोग वहाँ पहुँचते थे तो वहाँ पर लोगों को बेड नहीं दिखाई देते थे। तो सुबह के मुख्यमंत्री आ रहे हैं, व्यवस्थाओं को जांचेंगे, परखेंगे और देखेंगे कि किस तरह की स्वास्थ्य व्यवस्था है। हालांकि बीते दिनों में, बीते 24 घंटे में कोविड पर थोड़ी सी कमी आई है, आंकड़ों में थोड़ी सी गिरावट आई है, क्योंकि ये लॉकडाउन का असर है। उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन चल रहा है और इसी वजह से कोरोना के जो आंकड़े हैं उनमें गिरावट दर्ज की गई है। अपने साथी रंजीत चौहान के साथ मैं हरिकांत शर्मा, दर्पण न्यूज़ आगरा।